एक संटेंस है जो पहले भी काई बार कह चुको हूँ शायद एक बर दोराना जरूरी है वो क्योंकि शाद भूल जाता है वो संटेंस बड़ा सिंपल है कि कोशिश करें अपनी जिंदगी का रिमोट कंट्रोल ना अपने हाथ में रखें हम जब अपनी जिंदगी का रिमोट कंट्रोल दूसरे के हाथ में दे देते हैं तो सारी जिंदगी फिर उसके इशारों पर पपेट्स की तरह कटपुतली की तरह नाकते रहते हैं तो अगर जिंदगी में कटपुतली नहीं बनना है या खुद को नहीं बनाना है तो बहुत जरूरी है अपने जिन्दगी का remote control अपने हाथ में रखें अब ये बात आती है कि remote control का मतलब क्या है मतलब ये है अपने emotions का सारा trigger अपने हाथ में रखें अपनी सारी जो expectations जो दूसरों से बना रखी है या फिर किसी परकार की validation, appreciation, acknowledgement, approval, acceptance उनसे हम मांगते हैं उन सब को drop कीजिए ताकि वो सारी चीज़ें छट जाएं ताकि आप अपने जिन्दगी का remote control सिर्फ और सिर्फ अपने हाथ में रखाएं Thank you so much, be sure we go